Hello Friends, मैं हूं सत्येंद्र के तिवारी दुबई से और स्वागत है आपका Book Summary Store में, जहां पे आपको मिलता है वर्ल्ड के बेस्ट बुक की समरी जो बहुत ही कम टाइम में आप सुन सकते हैं, समझ सकते हैं और बुक में दिए गए स्टेप्स को आप अपने लाइफ में उतार के बहुत सारे फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों, एक ऐसा मैं आज बुक लेके आया हूं जो आपको बताएगी कि आपको सिर्फ खुश रह के success कैसे हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस बुक में लेखक बताते हैं कि खुशी आपकी एक ऐसी टूल्स है जो आप अगर खुश रहते हैं तो आपकी सफलता, सफल होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दोस्तों, इस बुक में टोटल सेवन प्रिंसिपल बताए गए हैं। सेवन प्रिंसिपल में बताया गया है कि अगर आप ज़िंदगी में success होना चाहते हैं, अपने लाइफ में अपना टारगेट अचीव करना चाहते हैं, जो आप चाहते हैं वो सब पा सकते हैं। अगर इस सेवन प्रिंसिपल को आप समझते हैं और इसको आप अपने लाइफ में उतारते हैं तो सब कुछ पा सकते हैं आप। दोस्तों, इस सेवन प्रिंसिपल में से हम जो तीन इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल है उस पर वो डिस्कस करेंगे और वो डिटेल में समझेंगे कि ऐसा हम क्या करें जिससे हम लोग ईजिली success हो जाएं और जल्दी success हो जाएं। दोस्तों, इस बुक का नाम है happiness advantage एंड बुक के लेखक हैं shawn achor. Shawn achor बताते हैं कि अगर आप ज़िंदगी में सफल होना चाहते हैं तो सबसे पहले कोई चीज़ आपको करने की ज़रूरत है तो वो आपको खुश रहने की ज़रूरत है। दोस्तों, उन्होंने इस बुक में बहुत अच्छा तरीके से एक्सप्लेन किया है कि हम लोग हमेशा ये सोचते हैं कि हम अपने लाइफ में success हो जाएंगे तब हम खुश हो जाएंगे और खुश रहेंगे, लेकिन एग्जैक्टली ये लाइफ में नहीं होता है। रियल लाइफ में इसकी एग्जैक्टली अपोजिट होता है कि अगर आप success होना चाहते हैं तो आपको अभी खुश होना पड़ेगा। खुश होना एक ऐसा टूल है आपके पास, एक ऐसा हथियार है, एक ऐसा वेपन है जो आपके success के तरफ लेके जाएगा। तो आप ये नहीं सोचिए कि आप success हो जाएंगे तब आप खुश होंगे, नहीं, आपको खुश पहले होना पड़ेगा जिससे आप जल्दी success हो सकते हैं। इस बुक में लेखक स्टेप बाय स्टेप हमें बताते हैं कि हमें क्या करना चाहिए और कौन सा चीज़ इम्पोर्टेंट है अपने लाइफ में हमें करने के लिए अगर हम चाहते हैं कि हम success हो जाएं और जल्दी हो जाएं। तो आइए प्रिंसिपल पे आते हैं। Principle number one, happy people become successful. दोस्तों, लेखक बताते हैं कि जो लोग खुश रहते हैं वही लोग success होते हैं और ये चांसेस भी ज़्यादा होते हैं कि वो लोग सबसे पहले success हो जाते हैं जो लोग खुश रहते हैं। दोस्तों, एग्जाम्पल के लिए कोई ऐसा सो, सिचुएशन सोचिए कि एक बंदा है जो हमेशा खुश रहता है, उसका टारगेट है कि मुझे ये करना है, मैं मेरे को मिलीनियर बनना है या मुझे फाइनेंशियल फ्री होना है, और उसके लिए वो अपना काम करता है, हमेशा हैप्पी रहता है, खुश रहता है और वो अपने लाइफ की जो उसके प्रिंसिपल हैं, जो लाइफ में success होने के लिए जो उसने प्लान किया है वो एग्जीक्यूट करते जाता है।
तो वो success क्यों नहीं होगा? दूसरी तरफ एक ऐसा बंदा है जिसको success तो होना है, टारगेट उसने भी अचीव किया है, लेकिन वो बहुत परेशान है, वो दुखी है, वो फ्रस्ट्रेटेड रहता है, वो किसी से ढंग से बात नहीं करता, वो दुखी रहता है। दोस्तों, अगर हम दुखी रहते हैं, फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं, अगर हम लोग किसी भी वजह से परेशान रहते हैं अपनी लाइफ में, दोस्तों इससे सिर्फ हम अपना हेल्थ ख़राब करते हैं, अपना बीपी बढ़ाते हैं। आपको success तो नहीं मिलती है, लेकिन आपकी बीपी ज़रूर बढ़ जाती है। तो अगर आप लाइफ में success होना चाहते हैं और जो चाहते हैं वो पाना चाहते हैं, तो आपको फर्स्ट स्टेप करना है कि आपको खुश रहना है। दोस्तों, खुशी एक ऐसी चीज़ होती है कि जब आप खुश रहते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है। आप जो कुछ भी करते हैं आप अपने लाइफ में पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं, पॉजिटिव के साथ करते हैं, पॉजिटिव एनर्जी के साथ करते हैं, तो वो चीज़ आप बहुत अच्छा तरीके से और बेहतर तरीके से कर पाते हैं। अगर आप कंपेयर करें तो कोई दूसरे से जो दुखी रहता है और वो हमेशा परेशान रहता है। तो हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें कि कुछ भी अगर आप कर रहे हैं तो एक साफ और क्लियर आपको याद होना चाहिए कि success होने के लिए खुश होना बहुत ज़रूरी है। तो हमेशा आप खुश रहें, आपने जो प्लान बनाए हैं उस प्लान पे अडिग रहें, आप हमेशा आगे बढ़ते रहें। स्लोली स्लोली आपके लाइफ में जो आप चाहते हैं वो आप पा सकते हैं। Principle number two, the Tetris effect. दोस्तों, लेखक बताते हैं कि बचपन में आपने एक गेम खेला होगा, वीडियो गेम अगर आप खेले हैं तो उसमें होता है कि वीडियो गेम में बहुत सारे ब्लॉक्स आते हैं और हमें ब्लॉक्स को अरेंज करना होता है। अगर हम लोग ब्लॉक्स अरेंज नहीं करते हैं तो वो फिर हम हमारा गेम ओवर हो जाता है और हम लोग हार जाते हैं। तो उसमें जितने जिसको जितना अच्छा गेम आई मीन जितना अच्छा वो अगर ब्लॉक प्रॉपर तरीके से कलर टू कलर अरेंज कर पाता है वो विनर होता है और उसके ज़्यादा पॉइंट्स बनते हैं। दोस्तों, हमारी लाइफ भी एग्जैक्टली उस गेम की तरह है। कुछ लोगों को में ये रिसर्च किया गया कि जो लोग ये गेम खेलते हैं ब्लॉक वाला, वो हर जगह जाते हैं तो उनका दिमाग उसी टाइप का चलता है। वो लोग सुपरमार्केट में जाते हैं और ब्लॉक्स ऐसे देखते हैं तो उनका दिमाग ऐसे बोलता है कि इसको ऐसे अरेंज होना चाहिए। तो हमारा दिमाग को आप जिस डायरेक्शन में करते हैं, जो आप अपने दिमाग को यूज़ करते हैं, जैसे सोचते हैं, वैसे ही आपके आजू बाजू के सर्कमस्टेंसेस चेंज होने लगते हैं। इसीलिए लेखक बताते हैं कि अगर आप success होना चाहते हैं तो जो भी आपका लक्ष्य है, आपके आजू बाजू का माहौल भी उसी हिसाब से होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए, अगर आप लाइफ में डॉक्टर होना चाहते हैं तो आपकी माहौल डॉक्टरों जैसा होना चाहिए, डॉक्टर जैसे सोच होनी चाहिए आपकी, डॉक्टर जैसे बात करते हैं वैसे आपको बात करना चाहिए। आपको छोटी छोटी पेशेंट्स की बातें सुनने चाहिए, आपको जो जो भी डॉक्टर करते हैं वैसा करना चाहिए। जब वैसे आप करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी आजू बाजू के सर्कमस्टेंसेस वैसे चेंज होने लगते हैं।
हर चीज़ आप फील करने लगते हैं। जैसे आप डॉक्टर हैं, किसी को भी अगर सर्दी खांसी भी आता है तो आपका दिमाग चलने लगता है कि लगता है इसको फ्लू हुआ है। किसी को अगर थकान जैसे महसूस होता है तो आपको लगता है कि आप उसको लगता है आई मीन विटामिन की कमी है। तो हमेशा जो भी आप success होना चाहते हैं तो जो आपका टारगेट है उसके बारे में सोचें, उसके बारे में इमेजिन करें, उसके बारे में हमेशा वो अपना टारगेट लिख के अपने पास रखें, अपने जहाँ सोते हैं वहाँ पे रखें, जिससे आपके दिमाग में हमेशा वो चीज़ें चलती रहें और उसी हिसाब के आपके माहौल चेंज होता रहे। तो दोस्तों, हमेशा लाइफ में ये चीज़ें याद रखना ज़रूरी है कि हम जो भी कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं अपने लाइफ में, वो एकदम क्लियर होना चाहिए और उसके बारे में हमें हमेशा सोचते रहना चाहिए। Principle number three, fall up instant of down. दोस्तों देखिए, हम लोग जब काम करते हैं, जब हम कुछ भी success करने होने के लिए, कुछ भी अचीव करने के लिए मेहनत करते हैं, तो उसमें गिरना पॉसिबल है। कोई ज़रूरी नहीं कि फर्स्ट फर्स्ट अटेम्प्ट में आप पार हो जाएं। आप success के लिए कोशिश कर रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं कि एक ही कोशिश में आप, आप अचीव कर जाएं। लेकिन आपको हमेशा एक चीज़ ध्यान ज़रूर देना है कि अगर आप गिरते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन चीज़ें होती हैं। अगर आपके लाइफ में फेलियर होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके लाइफ में क्या होगा, आपको ये सोचना है। मैक्सिमम तीन चीज़ें हो सकती हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता। सबसे पहला चीज़ तो ये होगा कि कुछ चेंज नहीं होगा, जैसे पहले आप थे वैसे ही हैं। अगर आप सोचिए आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, आपने पूरी मेहनत किया, पूरे साल आपने मेहनत किया, आपने एग्ज़ाम दिया, एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, कुछ नहीं बदला। जैसे कल भी आप तैयारी कर रहे थे, आज भी आप तैयारी कर रहे हैं। सेकंड चीज़ क्या होगा, यू बिकम मोर निगेटिव. आप क्या होता है कि आप निगेटिव हो जाते हैं। आपको ये लगता है कि भाई अब मेरे साथ ऐसे क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया कि आप न, मेरे को, मैं पार नहीं हो पाया, मैं एग्ज़ाम में success नहीं हो पाया, तो आप निगेटिव हो जाते हैं। तीसरी चीज़ क्या हो जा हो जाता है कि जब आप गिरते हैं तो आप और भी स्ट्रांग होते हैं। तब आपको लगता है कि आपसे क्या मिस्टेक हुई, किस वजह से आप गिर गए, किस वजह से आपका एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया, ऐसा क्या चीज़ है जो जिसकी सुधार की ज़रूरत है आपको। और ऐसा करके आप अपने आप को शार्प कर लेते हैं, आप अपने आप को वैसा बना लेते हैं कि जैसे आप चाहें वैसे बन सकते हैं। हमेशा आपको ट्राई करना चाहिए, आपको कोशिश करना चाहिए। आप हो सकता है कि कोशिश करेंगे तो आप गिर जाएं, आप फॉल हो जाएं, आप अचीव ना कर पाएँ, लेकिन उससे आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगा और वो आपको और भी शार्प करेगा। तो प्रिंसिपल नंबर थ्री बताता है कि आपको कुछ भी काम करने से करने से पहले, कुछ भी ट्राई करने से पहले आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं success होऊंगा या नहीं होऊंगा। आपको डेफिनेटली करना चाहिए। अगर आप success हो गए तो जो आप चाहते हैं वो आपको मिलेगा। अगर आप इनके success नहीं हुए तो बहुत सारे लेसन्स आपको मिलेंगे, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी आपके लाइफ में जो आपको और भी स्ट्रांग बनाए बनाएंगे। तो हमेशा इन बातों को आपको ध्यान देना है कि आपके लाइफ में कुछ भी हो, जो आपके टारगेट्स हैं, जो आपको प्लान है, उसको आपको बिना डरे एग्जीक्यूट करना चाहिए। जब आप ऐसे करेंगे तो डेफिनेटली आप success हो पाएंगे। दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, ये बुक आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे हो सकता है किसी की लाइफ बन जाए। Thank you.